आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार उपरास्रपती वंकया नाइडू ने अयोध्या में मंदिन निर्मार कारियों की समीक्षब ही की बता देगे लखनाउस से स्पेशल ट्रेन के जरिये अयोध्या स्टेशन पहुचे वंकया नाइडू उन्होंने यूपी की राजपल आनंदी बेन पटेल उसूबे के दोनों डिप्टी सियम ने उनका जोरदार स्वागत भी किया साथ ही वंकया नाइडू बियम मोदी के संसद्य छेत्र वारार्सी भी जाएंगे यहां काशी विश्वनात धान समेत अन्य मंदिरों में दर्शन पूजन के बार पंडित दीन दयाल उपाद द्याए जंक्शन स्थेत इस्मती स्थल भी जो आएंगे उपरास्रपती तो तसीरों के देख सकते हैं आप उपरास्रपती के यूपी दौरे को लेकर इस रक्षर विवस्ता काफी चाक चौबंद है साथी साथ आयोध्या और काशी जाएंगे बड़े मंदिरों की दर्शन भी करेंगे आपको बता दे कि पूजन दर्शन करने दीन दयाल पूजन दर्शन के बाद पंडित दीन दयाल उपाधिया जंक्षन स्थेत इस्मती स्थल भी जाएंगे प्रास्च परदेश के दोरे पर है जहां उनका दो दिवसी दोरा है जहां आज वो आयोध्या गये है यृध्या गये है तो उनका भाविस्वागत किया गया सीम योग्यादितनात राजपाल आनदी बैन पाठेल और दोनों डिप्टी सीम द्वारा उनका भव्य स्वागत किया गया सुबे के दोनों डिप्टी सीम ने जोरदार स्वागत किया 37 वेंकायन आईडो पीम मोदी के संसदिय छेत्र वारार सी भी जाएंगे जहां वो काशिव विश्वनात धाम समेत कई मंदिरों के दर्शन पूजन करेंगे और आज वो हनुमान गड़ी और राम लला के दर्शन करने के लिए राम जन्मभू में पहुंचे साथी साथ राम मंदिर निर्माण का जो जायजा लेने भी पहुंचे गारे जिस तरह से प्रगति पर चल रहा है उसका भी जायजा लेने पहुंचे पहुंचे तो स्रक्षर योस्ताब देख सकते हैं स्पेशैल ट्रेन से डियोडया गए है लकना उस डियोडया स्पेशल ट्रेन द्वारा गए है और वहाँ पर राम लला के मंदिर के जो निर्मार कारे है वो काफी तेजी से चल रहा है और उसी का जाइजा लेने भी पहाँजे साथी साथ दो दिन के दोरे पर हैं उपराश्पती दर्शन पूजन के लिए उतरप्रदेश आए हैं और उनके दोरे को ध्यान में रखते अज आयोध्या गए हैं और उनका काशी का भी दोरा है अगर बात करी जा आयोध्या दोरे की तो कहां का दर्शन कर लिए हैं और राम लला के मंदिर के निर्मार कारे के समिश्वा की भी बात सामने आई है क्या कुछ रहाज का कारिकरम पूजन किया है उसके बाद वहां पर्जेंटेशन किया है पूजन अर्चन किया है पूजन अर्चन करने के बाद ये वहां लगवग 2 बज के पाइशन नड़ पर बना रच करिए अगर बात करीजे सुरक्षय विवस्था की और साथी साथ उनके साथ मौजूद लोगों की तो कौन-कौन साथ में मौजूद राओर कैसी सुरक्षय विवस्था देखने को मिली रागवेंटर उनके साथ में अगर उनक के साथ में कई मंत्री ऐसे रहे हैं जो इनके साथ में रहे हैं और आला कमाज जो वहां से हैं आधिकारी हैं वो लोग यहां रहे हैं जी बिल्कुल बहुत बहुत शुक्रियों हम आसे जुड़ने के लिए था माम जानकारी के लिए इस ख़बर पर मासे समधाता करेंगे रुक करते अगली खबर की तरफ वरार्सी से एहमदाबात का सफर अब आसान होगा आज से गो एरवेज यानि की गो फर्स्ट एयरलाइन्स की सीधी विमान सेवा शुरू हो रही है यह विमान सबता हमें छे दिन संचालित होगा वही टिकेट की बुकिंग शुरू हो गई है अभी तक एहमदाबात के लिए सीधी विमान सेवा नहीं थी विमान यात्रियों को दिल्ली होकर जाना पड़ता था जिससे समय और पैसे दोनों अधिक खर्च होते थे इसी को ध्यान में रखते हुए गो एरवेज ने इस रू प्लाइट शुरू होई जिससे यात्रियों को भी काफी सुविधा मिलेगी तो कोरोना के चलते इस फ्लाइट को बंद किया गया था रोक लगाई गई थी हला कि कोरोना के बाद अब इसे जब शुरू किया गया है तो डायरेक्ट फ्लाइट कर दी गई है आपको बता दे कि एहम्दबाद फ्लाइट जाती दी लेकिन वो लॉंग रूट से होके जाती थी जिसकी वज़े से किराया भी जादा पड़ता था और लंबे सफर की वज़े से समय भी काफी भरबाद होता था लोगों का जिसकी वज़े से अब राहत मिलती नजर आ रही है यात्रयों को तो गो एएरवेज की सीधी फ्लाइट की सुविधा शुरू कर दी गई है किराय की बात करें तो वो भी काफी कम रहेगा डारेक फ्लाइट से यात्रयों के सुविधा मिलेगी समय के बच़ोय तो होगी तो वारार्सी से एहमदाबाद को सफर अब आसान हो गया है वारार्सी इंटरनेशनल एरपोर्ट से अब डारेक्ट फ्लाइट मल सकती है एहमदाबाद के लिए जहां आज की समय में बिजी लाइफ में लोग चाहते हैं कि उनका समय बचे और ऐसे में अब ये बड़ी सुविधा जना खबर सामने आ रही है और इस खबर पर हमाई से ज़ादा बाचीत के लिए समधा तक गौरव शुर्वास तब जोड़ चुके हैं गौरव सभी अपने समय और पैसे की बचत चाहते हैं और अब जिस तरह से Go First Airline ने ये सुविधा प्रदान करी है तो किस तरह से देखते हैं ऐसे कितनी समय और पैसो के बचत हो सकती है अब जिस तरह से जो अधर्टिप नगरी है कासी विशनात की नगरी है और इस रूप चाहल भी वहाँ पर करेड़ोर कर नर्मार किया गया है और साथ ही साथ बड़ी बात ही है कि परहामाती रने नमोने का संसरी चेत्र भी है तो निसी रूप से बारारसी से एहम्दावाद की जो उरान शुरू हो रही है वो बहतर होगी और से आदम के समय बचेगा पैसाई बचेगा और साथ ही साथ सब्सक्राइब बड़ी बात ही है कि बारारसी है वहां से एहम्दावाद की गुजराद की राजनी लोग जा सकेंगे और समय के साथ साथ एक जो सीरी रॉन शुरू ही उससे लाब में मिलेगा कि गुजराद के जो लोग है वो भी किर्धंतर के लिए एक बारारसी आसाथ क्योंकि आदार्पी नगरी है गुजराद के बात करें इससे टूरिज्म में बढ़ावे कि यानि कि डारेक्ट फ्लाइट से टूरिज्म को किता बढ़ावा हूं मिलेगा कि अब गुजराद से लोग भी यहां पर आसके डाइट फ्लाइट यहां पर हो गई अभी तक गूम के जाना पर पता और निश्रूप से पैसा भी बचेगा समय बचेगा और जिसकरा से बनारस का अपने एक नाम है अधेकी नगरी है पमांधती के संसरी छेते को लगाता है इसको बैतर करने के प्रयाशकर आई है जल सेबा भी वहाँ पर व्यास्टाय की गई है और जिस तरह से लगाता बनारस पर काम होना तो निस्ची रूप से आनवारस बनारस बहुतार होगा और निस्ची रूप से जब कही जगें की दायेट फ्लाइट वहाँ पर बनारस से हो जाएगी तो जो परटन है भी छेट भी बच्चत होगी देश में कोरोना का कहर जो आ रही है पिछले 24 घंटे में देश में 949 नए केस सामने आए हैं वहीं बीटे दिन 6 लोगों ने जान गवा दी हैं देश में कोरोना वाइरस से अब तक संक्रमेत हो चुके लोगों के संक्या बढ़कर 4 करोड 30,49,972 हो गई है उपचारा धीन मरीजों के संक्या भी बढ़कर 11,191 पहुँच गई है जो कुल मामलों का 0,03 प्रतीशत है मुदादे के बचले 24 घंटे में उपचारा धीन मरीजों के संक्या में 133 की बढ़हौतरी दर्ज की गई वही दूसरी और गाजियाबाद में भी कुरोना का साया बढ़ता हुआ नजर आ रहा है जहां गाजियाबाद के कई स्कूलों में सिक्शक और छात्र भी कुरोना की चपेट में आ गए है तो कोरोना के मामले लगतार बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं तो वहीं अब जो दिल्ली में भी कोरोना के मामले सामने आने लगे तो दिल्ली सरकार भी एहम फैसला ले सकती है और आज जी बात सामने आई है कि एहम निर्देश दे सकती है क्योंकि दिल्ली से सठे नौईडा औ वाजियाबाद में कोरोना के मामले ही लगतार सामने और इस बार जब कोरोना के मामले सामने आ रहे तो इसमें सबसेदा बच्चे ही प्रभावित नजर आ रही है यानि कि स्कूली बच्चे जिनकी उम्रह 18 साल से कम है वो कोरोना संक्रमे तब पाए जो आ रहे हैं और स्कूल भी खुले ही थे ऐसा मानज़ जूरा रहा था कि नए सेशन में बच्चे अच्छे से पढ़ाई करेंगे दो साल जो कोरोना में खराब हो गए हैं इस बार उस सिराहत मिलेगी बच्चों की पढ़ाई सो चारू रूप से चलेगी लेकिन एक बार फिर बच्चों की पढ़ाई लिखाई पर और जीवन पर कोरोना का साया मंडराता हुआ नजर आ रहा है देश में बफिर कोरोना के मामले सामने आए हैं 949 नए मामले सामने आए हैं कोरोना के मामले बफिर बढ़ने लगे हैं बीते दिनों की बात करें तो छे लोगों की मौत ये बीते दिन कुरोना से और कुरोना के मामले जिस तरह से कहर ढ़ा रहे हैं ये काफी चिंता जनक इस्तिती और इस बार बच्चों के उपर जिस तरह से कुरोना का साया देखने को मिल रहा है ये काफी चिंता जनक इस्तिती ह तो कुरोना के मामले लगतार बढ़ रहे हैं अब स्वास्तव विभाग में भी इससे हड़कम पमचता नजर आ रहा है आपको बता दे कि लगतार कुरोना के मामले बढ़ने से और स्कूली बच्चों के संक्रमित पाए जाने से बच्चों के पढ़ाई पसर पढ़ रहा है गई हलाकि स्कूलों का सेनिटाइजेशन भी करवा दिया गया है तो कोरोना के 949 मामले यानि के करीब 1000 के करीब मामले सामने आए हैं कोरोना के और बच्चों के संक्रमे तो उने से पढ़ाई तो प्रभावित हो रही है वहीं अब बच्चों के जो माता-पिता है जो परिवार है वो भी कहीं न कहीं परिशान होता नज़र आ रहा है क्योंकि देश ने कोरोना की गंभीर इस्तिथी का सामना किया है और जब बात आती है बच्चों पे तो सभी सहम जाते हैं और जब अब बच्चे कोरोना संक्रमे तो हो रहे हैं इससे पहले भी कई बार बच्चों के लिए वैक्सीन की मांग भी उठी थी तो इस बार फिर ऐ ऐसा ऐसी स्थिती उत्पन होती नजर आ रही है जो हम माता पिता काफी परिशान हैं और बच्चों की वैक्सिनीशन के लिए सरकार की तरफ आस भरी नजरों से भी देख रहे हैं और इसकबर में से जबाद चीट के लिए गाजवबाद से समवधाता प्रवीन मिश्रा जु करोना बंब स्पोर्ट हुआ है खास तरुपे बच्चों को लेकर इसमें अभिवावक काफी परिसान नजरा रहे हैं कहीं न कहीं इस तरह से जो किसी तरह से इस्पूल खोले गए कहीं न को लेकर भी चिंटा ज़ता ही जा रही है अभिवावक को दोरा क्योंकि जिस तरह से स्पूल बन थे अभिवावक भी परिसान थे की बच्चे हमारे घर पे नहीं पर पा रहे हैं किसी तरह से जब स्पूल खुले हैं उसके बाद से बच्चों के अंदर में इस तरह को लेकर जी अगर बात करी जाए दिली के तरफ से जो आज बड़ी ज़ानकारी आई है कि दि इस तरह से बच्चे संक्रमित पाए जा रहे हैं उसको देखते हुए क्या कहेंगे कि नौईडा गाजियाबाद में भी ये एसो पी जारी होगी जो दिली की तरफ से दी जाएगी जी बिल्कुल खास तोर पे दिली को महस्पूर इसलिए माना जाता है कि दिली राजधानी है राजधानी के इसाफ से देखा जब दिली से सटा हुआ गाज़ेबाद नोईडा भी है जहांपर काफी बच्चे दिली से नोईडा गाज़ेबाद पढ़ने के लिए आते ही क्य हैं उनको लेकर खास तोर पे जो बड़ी चिंता जदाई जा रही है हो सकता है कि वर्ल्ड हैल्स और्गनिजेशन ने जो रिपोर्ट जारी करी ती कि चौथी जो लहर आ रही है उसके उसमें जो वेरिंट रहेगा जो बच्चे करोना का तो कहीं ना कहीं खास तोर पे स्वा कि अधर बच्चे कि नहीं जो बच्च पाय जा रहे हैं तो कुछ छोटे बच्चे है जिनकी उमर लगबच है उनकी आज से दस साल की उमर बताई जा रही है और लगबग जो अभी सक गाज़बाद नोईडा समेश जो बच्चे करोना पॉजी किम पाए गए हैं उनमें भी कास और पे कुछ 17 साल की उमर के बच्ची भी हैं जिनमें करोना की रिपोर्ट आई हैं जी जो बिलकुल बहुत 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 शुक्रिया मैसे जुड़ने के लिए तमाम जहनकारी के लिए इस खबर पर मैसे समय दाता प्रवीन जुड़े थे गाजियाबाद से रुकरते अगली खबर की तरफ उत्तफरदेश के अलीगर्ट से ग्यांगरेप का मामला सामने आया है बताया जा रहा है कि आटो ट्राइवर समेत थीन लोगों ने महिला को हवस का शुकार बनाया साथ ही पेडिता के साथ लूट पार्ट भी की गई वहीं मौके से आरोपी फरार हो गए है जहाँ पुलिस ने महिला को डॉक्टरी परीक्षड के लिए जिलास पताल भीजा है जानकारी के मताबिक मौके पर स्स्पी कला निधी नैथानी मौके पर पहुँचे और मामले की जाच में जिड़ गए है पेडिता की तहरीर की अधार पर पुलिस ने मुकदमा दर्ज कर लिया है और आरोपियों की तलाश तेज कर दी गई है तो आटो ड्राइवर समयत तीन लोगों ने ये दुशकर्ब को अंजाम दिया है अलीगर्ट से ये बड़ी खबर सामने आ रही है आपको पता दे है कि दुशकर्ब के साथ साथ लूट पार्ट की घटना को भी अंजाम दिया गया है उतरफरदेश के अलीगर्ट से गैंग रेप का ये मामला सामने आ रहा है आटो ड्राइवर से मेता तीन लोगों ने महिला को हवस का शिकार बनाया है साथी पीड़िता के साथ लूट पार्ट भी की गई है और मौके से आरोपी फरार हो गए है और अब इन्हीं फरार आरोपियों की तलाश में पुलिस जुट गई है पुलिस ने महिला को डॉक्टरी परिक्षण के लिए भेजिये दिया है और साथी साथ जानकारी के मताबिक मौके पर SSP कला निधी नैथानी मौके पर पहुँचे और मामले की जार्च में जुट गए और अटो चालक और दो अन्य व्यक्तियों पर उन्टी किलाफ इसूचना दिये कि उन्होंने उसके साथ इलग काम किया है दुश्कर मादी के आरोप लगाए गए है मौके पर अधिकारियों द्वारा और खाना प्रवारी की टीम द्वारा और जन्पसी प्राइम टीम द्वारा मौका मौाइना करके हुए जो भी इसमें संदिख्द हैं उनकी गिरफ्तारी है तो टीमी बनाकर CCTV फुटेज और अन्य कारवाई यां जारी है और F.I.R. 55 कर लिए महिला का मेडिकल करा दिया गया है बड़ी खबर सामने आ रही है आटो में महिला के साथ गैंग रेफ हुआ है आपको बता दे कि आटो ट्राइवर समेट तीन आरोपी बताए जा रहे हैं और जो कि फरार हैं पुलिस ने जाच तेज कर दी है महिला को परिक्षड के लिए भी भेज़ दिया गया है और मौके पर S.S.P. कला निधी नैथानी भी पहुची और इस खबर पर हमासा जाद बाचीत के लिए समुधा ता नितेश जुड़ चुके अलिगर्स से नितेश क्या है पुरा मामला कब की गटना बताये जा रही है अकराबाद से बीच में नानों पड़ता है नानों में जाकर उटों में तीन और समारी थी इसमें उटों चालक भी था तो बताया जारा उस महीला के साथ उन तीनों ने बारी बारी उसे गेंग रिप किया है तो इस मामले में महीला द्वारे शुकायत दर्च कराई गई है पुलिस ने क्या कुछ जाचे करने की बात कही है किन-किन धाराओं में मामला दर्च किया गिए वर साहन कि अजिम पर्च कर दोद लिए इस मामलें को संगयर में जाराओं कship द्वारे गेंगे करी जारी है महिला का इस मामले पे क्या कुछ कहना है? क्या कोई बयान सामने आया है? महिला की बात करी जाए तो महिला की जाच के लिए इसे locks में इड मिड करा गया है और महिला के चोटे भी आई हैं काफी और आगे देखना होगा क्या स्थिति रहीगी? कहां की रहने वाली है और उसके साथ क्या उसके परीजयन मौझूद है? अगर महिला की बारत करिया है तो वो दिल्ली की रहने वाली है दिल्ली में उसका माइका है और उसकी अकरावाद में सुस्राल है तो वो दिल्ली से अकरावाद के लिए अपने सुस्राल जा रही थी देर राध उसके साथ ये हासा हुआ है जो बिलकुल बहुत बाशुक्री आमा यसे जोड़ने के लिए इस खबर पर मा यसे समधा था नितेश जोड़े थे अलीगर से चार बजी की चार बड़ी खबरों में फिल हाल इतना ही देश-दूनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहेए प्राइम टिवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार